प्रिय बच्चों, आपका सामाजिक अध्ययन की भूगोल की कक्षा में स्वागत है। आशा करता हूँ कि आप अपने स्थान पर कुशल मंगल होंगे, अपनी सेहत और एवं अपनी पढ़ाई का पूरा ध्यान रख रहे होंगे। बच्चों, आज हम कक्षा सात की भूगोल की पुस्तक के अध्याय चार यानी वायु मीन्स एयर के अभ्यास के बारे में जानेंगे। बच्चों, जैसा कि आपको पता ही है, हमने इस पाठ को दो भागों में विभक्त करके पढ़ा था। बच्चों, हम अभ्यास भी दो भागों में विभक्त करके ही पढ़ेंगे। आज हम प्रथम भाग में प्रथम प्रश्न के अंतर्गत आए छह प्रश्नों के उत्तर जानेंगे और अन्य भाग में हम अन्य प्रश्नों के उत्तर जानेंगे। आओ बच्चों, इस ओर बढ़ें। प्रथम प्रश्न है इसमें what is atmosphere? The answer of this question is atmosphere is a huge blanket of air that surrounds the earth. It provides us the air we breathe and protects us from the harmful effects of the sun rays. अगर हिंदी में जाने वायुमंडल क्या है? वायुमंडल पृथ्वी को चारों ओर से घेरे हुए वायु की घनी चादर है। यह हमें सांस लेने के लिए वायु प्रदान करता है एवं सूर्य की किरणों के हानिकारक प्रभाव से हमारी रक्षा करता है। Now next question is which two gases make the bulk of the atmosphere? The answer of this question is nitrogen 78% and oxygen 21% are the two gases that make the bulk of the atmosphere. अगर हिंदी में जाने वायुमंडल का अधिकतर भाग किन दो गैसों से बना है, तो उत्तर है बच्चों इस प्रश्न का, वायुमंडल का अधिकतर भाग नाइट्रोजन अठहत्तर प्रतिशत और ऑक्सीजन 21 प्रतिशत गैसों से बना है। Now children, third question, which gas creates greenhouse effect in the atmosphere? The answer of this question is carbon dioxide gas creates a greenhouse effect in the atmosphere. बच्चों, अगर हिंदी में जाने वायुमंडल में कौन सी गैस हरित गृह प्रभाव पैदा करती है, तो उत्तर है बच्चों इसका कार्बन डाइऑक्साइड गैस वायुमंडल में हरित गृह प्रभाव पैदा करती है। Now dear children, question number four, what is weather? Weather, it is the hour to hour day to day condition of the atmosphere. Weather can change dramatically from day to day. अगर हिंदी में जाने तो मौसम किसे कहते हैं? मौसम मौसम वायुमंडल की प्रत्येक घंटे और दिन प्रतिदिन की स्थिति होती है। मौसम नाटकीय रूप से दिन प्रतिदिन बदलता है। Now dear children, question number five, name three types of rainfall. The answer of this question is cyclonic rainfall, relief और orographic rainfall and convectional rainfall are the three types of the rainfall. अगर हिंदी में जाने वर्षा के तीन प्रकार लिखें। The answer of this question is चक्रवाती वर्षा, पर्वतीय वर्षा और संवहनी वर्षा वर्षा के तीन प्रकार हैं। Now dear children, the last question under this question is what is air pressure?
That is air pressure. Air pressure is defined as the pressure exerted by the weight of air on the earth's surface. As we go up the layers of the atmosphere, the pressure falls rapidly. The air pressure is highest at sea level and it decreases with height. Horizontally, the distribution of air pressure is influenced by temperature of air at a given place. बच्चों, इसे हिंदी में जानें। हिंदी में वायुदाब क्या है? वायुदाब पृथ्वी की सतह पर वायु के भार द्वारा लगाया गया दबाव वायुदाब कहलाता है। वायुमंडल में ऊपर की ओर जाने वाला दाब तेजी से गिरने लगता है। समुद्र सतह पर वायुदाब सर्वाधिक होता है और ऊंचाई पर जाने पर यह घटता जाता है। वायुदाब का क्षैतिज वितरण किसी स्थान पर उपस्थित वायु के ताप द्वारा प्रभावित होता है। So dear children, these are six question which cover under question number one of this exercise. प्यारे बच्चों, यह छह प्रश्नों के उत्तर हैं जो पहले प्रश्न के अंतर्गत आते हैं। बच्चों, आशा करता हूं कि आपको इन प्रश्नों के उत्तर समझ आ गए होंगे। बच्चों, इस वीडियो के साथ एक कार्यपत्रक भी जुड़ा है। कृपया करके उस कार्यपत्रक में दिए गए प्रश्नों को जरूर हल करें ताकि आपकी इस पाठ के प्रति एवं इन प्रश्नों के प्रति समझ बन सके। क्यों बी हैप्पी एंड सेफ। धन्यवाद। खुश रहो और स्वस्थ रहो।